नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका R.T. LECTURES के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे Defaecography या Proctography प्रोसीजर को। Defaecography या Proctography एक प्रकार का Special radiological investigation है। BRT की यह है Special radiological investigations के पेपर में है एंड DRT की यह है Radiography -2nd Special का टॉपिक है। आरपीएमसी 2020 में इस टॉपिक से 5 नंबर का क्वेश्चन पुटअप किया गया था। तो इस वीडियो में हम जानेंगे Defaecography इन्वेस्टिगेशन क्या होती है, यह कब की जाती है और कब नहीं, और साथ ही हम जानेंगे कि किस प्रकार से इसको परफॉर्म किया जाता है। इन सभी पॉइंट्स को हम आज की इस वीडियो में कम्प्लीटली डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो आइए बात करते हैं कि Defaecography क्या होती है। देखिए, Defaecography या Proctography को सेकंड नेम से हम भी जानते हैं Evacuation Proctography. Defaecography एक प्रकार का फ्लोरोस्कोपिक टेक्निक होता है जिसके अंदर हम पेल्विक फ्लोर को प्रोलैप्स को इवैल्यूएशन करते हैं। यह टेक्निक ट्रेडिशनली की जाती थी एक फ्लोरोस्कोपी के द्वारा, जिसके अंदर हम बेरियम कॉन्ट्रास्ट का यूज करते थे, लेकिन आजकल यह टेक्निक एमआरआई के द्वारा रिप्लेस कर दी गई है, एमआरआई टेक्निक के द्वारा, जिसको हम MR Defaecography या Proctography कहते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं इसके इंडिकेशंस की कि यह टेक्निक या प्रोसीजर कब किया जाता है, यानी किन कंडीशंस को इंडिकेट करने के लिए किया जाता है। फर्स्ट है इनकम्प्लीट और ऑब्स्ट्रक्टेड डिफिकेशन या कॉन्स्टिपेशन। पेशेंट के अंदर इनकम्प्लीटली या ऑब्स्ट्रक्टेड डिफिकेशन हो, मलत्याग के अंदर ऑब्स्ट्रक्शन हो या इनकम्प्लीटली मलत्याग हो, या फिर कॉन्स्टिपेशन हो पेशेंट में। Pelvic floor disorder, pelvic cavity के जो फ्लोर है उसके अंदर डिसऑर्डर हो, रेक्टल प्रोलैप्स, फीकल इनकंटिनेंस मतलब फीकल के अंदर असंयम होना, अनकंट्रोल्ड होना, कंट्रोल में नहीं होना फीकल मैटर, तो इन सभी कंडीशंस के अंदर इसको किया जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं हम कॉन्ट्राइंडिकेशंस की। तो ये प्रोसीजर कब नहीं किया जाता है। पोस्ट ऑपरेटिव रेक्टल, रेक्टम के जो ऑपरेशन होता है उसके बाद में इस प्रोसीजर को परफॉर्म नहीं किया जाता है, जैसे कि कोलोनल एनास्टोमोसिस का ऑपरेशन हो या सर्जरी हो या फिर रेक्टल की कैंसर सर्जरी हो, तो ऐसे केसेज में इस प्रोसीजर को हम कॉन्ट्राइंडिकेट करके चलते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि इसके अंदर पेशेंट की क्या प्रिपरेशंस होती हैं।
Pre procedural bowel preparations of small bowel to identify movements of this structure in relation to rectum during defecation. इसके अंदर कुछ प्री प्रोसीजरल बाउल प्रिपरेशंस होती हैं, जिसके अंदर है जो डिफिकेशन के दौरान जो रेक्टम है तो उसके अंदर हम कुछ मूवमेंट्स को इसके अंदर जानने के लिए, आइडेंटिफाई करने के लिए जो उसकी जो पास वाली जो रेक्टम के पास वाले जो स्ट्रक्चर्स है उन स्ट्रक्चर्स को रिलेट करने के लिए, उनके अंदर मूवमेंट्स देखने के लिए हम यहाँ पर स्मॉल बाउल की कुछ प्री प्रिपरेशंस करते हैं। तो सबसे पहले हम पेशेंट की जो क्लॉथ है उसको रिमूव करके पेशेंट को एक हॉस्पिटल गाउन पहनाया जाता है और पेशेंट के सभी मेटलिक ऑर्नामेंट्स होते हैं उनको रिमूव किया जाता है बॉडी से। और 30 मिनट पहले एग्जाम से हम पेशेंट को लगभग six six hundred M L barium का सॉल्यूशन पिलाया पिलाते हैं पेशेंट को और उसके बाद में हम ये पेशेंट के प्रोसीजर परफॉर्म करते हैं। तो हम बात करते हैं इसके प्रोसीजर या फिर टेक्निक की। तो ये जैसे बैरियम हमने पेशेंट प्रिपरेशन की तो बैरियम हमने 600 एम एल सॉल्यूशन बैरियम का पिलाया है, तो वो इसकी जो स्मॉल इंटेस्टाइन है उसके लेवल तक वहाँ तक पहुँच जाता है। तो उसके बाद में ये प्रोसीजर यहाँ पर फॉलोअप किया जाता है। इसके अंदर थर्टी मिनट का टाइम लगता है कुल। तो इसके अंदर इसके प्रोसीजर की बात करें तो पेशेंट को लेफ्ट लेटरल डेक्यूबिटस पोजीशन के अंदर सबसे पहले लिया जाता है और बेरियम का पेस्ट मिक्स किया जाता है एक स्पेशल पाउडर पोरिज के साथ में। एक पाउडर होता है पोरिज पाउडर, जो कि बेरियम के सॉल्यूशन को स्टूल की कंटेंट कंसिस्टेंसी की जैसा बनाता है, ठीक है, यानी कि स्टूल की कंसिस्टेंसी होती है उस तरह से जो ये पाउडर है उसको मिक्स कर देता है बेरियम के उस पेस्ट को। इसके अंदर लगभग डेढ़ सौ से दो सौ एम एल थिक बेरियम का पेस्ट बनाया जाता है उस पाउडर के साथ में और पेशेंट के रेक्टम के अंदर एक मिलर ट्यूब की सहायता से 60 एम एल सिरिंज के द्वारा इसके अंदर इंजेक्ट करती हैं रेक्टम के अंदर या इंट्रोड्यूस करती हैं। यदि पेशेंट डिफिकेशन के लिए अर्ज करता है तो कॉन्ट्रास्ट का जो इंस्टॉलेशन है उसको हम फिर स्टॉप कर देते हैं, बंद कर देते हैं। एंड then एक स्पॉट फिल्म लेते हैं लेफ्ट लेटरल डेक्यूबिटस पोजीशन के अंदर। After position the patient on a commode chair and taken spot film during defecation according to the radiologist in different positions. उसके बाद में पेशेंट को एक टेबल होती है, कमोड टेबल या कमोड चेयर होती है सॉरी, उस चेयर के ऊपर पेशेंट को बिठाया जाता है और उसके बाद में जब पेशेंट डिफिकेट करता है स्टूल को या फीकल मैटर को, तो उसके दौरान उसकी जो स्पॉट फिल्म्स है वो ली जाती है according to the radiologist different different positions के अंदर। A post evacuation film is taken to look retain material and उसके बाद में जैसे ही हम पूरी फिल्म ले लेते हैं तो पोस्ट इवैक्यूएशन के बाद में एक और फिल्म लेते हैं कॉन्ट्रास्ट है उसके कम्प्लीटली इवैक्यूएट होने के बाद में रेक्टम से, तो उसके बाद में ये फिल्म ली जाती है ताकि वहाँ पे जो कॉन्ट्रास्ट है उसकी क्वांटिटी बची तो नहीं है, उसको चेक करने के लिए। आफ्टर केयरिंग, आफ्टर केयरिंग अंदर, आफ्टर केयरिंग में इस किसी प्रकार की आफ्टर केयरिंग नहीं होती। तो दोस्तों इस प्रकार से आज की ये वीडियो लेक्चर कंप्लीट होता है। कैसी लगी आपको वीडियो लेक्चर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और साथ ही वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन से आप अपडेट रहें। Thank you so much for watching. आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।